Tutorials. My name is Kaushik and today we will be talking about Henry Fielding's novels. आज हम Henry Fielding के जितने वर्क्स हैं उन सभी के बारे में बात करेंगे। ENGLISH एंड हिंदी दोनों लैंग्वेजेस यूज करूंगा। So keep on listening to the stories. अगर हम बात करें कि हम क्या-क्या इसमें बात करने वाले हैं, तो सबसे पहले हम देखेंगे कि जो टोटल वर्क है वो कौन से हैं। वन बाय वन हम उनके बारे में बात करेंगे। An apology for the life of life of Mrs Shamilla Andrew और शामिल, uh, शामिला, और जो दूसरा है the life and death of Jonathan Wild the Great. उसके बाद हम इसकी समरी और uh, जो इम्पोर्टेंट नोट्स हैं वो देखेंगे। The history of Tom Jones Foundling. Later we will be talking about this summary and then later we will be talking about here Amelia, and finally here we have the female husband. All right, so I will be explaining all the works. So let's start from uh, the beginning. Here is the page. Let me zoom it out. थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। Okay, now let's start. तो जो पहला जो वर्क है वो है आपका शामिला। अगर हम इसके बारे में बात करें तो ये एक नॉवेला है और पब्लिश हुई थी 1741 में। अच्छे तरीके से आप याद कर लीजिए इस चीज़ को। दूसरा जो ये शामिला है ये रिचर्डसन की जो नॉवल थी पामेला, एक्चुअली उसका आ, ये हम कह सकते हैं कि इसको रिडिक्यूल किया गया है उसमें। तो मैं आप लोगों को पामेला की भी शॉर्ट में स्टोरी बताऊंगा अभी कि क्यों इसको रिडिक्यूल किया गया शामिला में, या क्या रीज़न था उसके पीछे। ENGLISH में अगर हम टेक्निकल वर्ड की बात करें तो जो शामिला है वो एक पैरोडी है। और अगर आपको नहीं पता कि पैरोडी क्या होता है तो पैरोडी आ, किसी भी वर्क को रिडिक्यूल किया जाता है, उसका मजाक बनाया जाता है किसी दूसरे राइटर के द्वारा, और उसी तरह से उसकी जो स्टोरी होती है उसको फ़नी बनाकर दूसरे वर्क में बताया जाता है। तो दूसरा जो वर्क है वो है आपका history of the adventure of Joseph Andrews and his friend mister Abraham Abraham Abraham. ये जो पब्लिश हुई थी 1742 था। तो Henry Fielding का आप सिंपली अभी देख सकते हैं कि 41, 42 इस तरह से चल रहा है। चलिए नेक्स्ट आते हैं the life and death of Jonathan Wild. तो ये आपका जो वर्क है जोनाथन वाइल्ड द ग्रेट, ये आपका 43 में है। तो देख सकते हैं आप, रीजनिंग बिठा लीजिए 42 एंड 43, इसी तरह से आप लोगों को करना है इसको। Ironic treatment of Jonathan Wild, a notorious underworld figure of the time, published as the volume of 3 in miscellanies. तो ये 3 मिसलेनीज में 3 वॉल्यूम्स में ये पब्लिश हुई थी। नेक्स्ट जो है वो है आपका the female husband, alright, female husband और the surprising history of Mrs Mary alias the George Hamilton. इसमें जो आ, आप कह सकते हैं प्रोटैगनिस्ट है वो है आपका हैमिल्टन। ओके, हैमिल्टन जो है वो एक लेडी है, हम उसके बारे में पूरा स्टोरी अभी देखेंगे। Who was convicted of having married a young woman of Wales, और वो खुद एक वुमेन है और वो क्या करती है, बड़ी इंटरेस्टिंग भी बोल सकते हो आप कि एक यंग वुमेन से वो लेडी क्या करती है, आ, एक बॉय के रूप में डिस्गाइज होती है, ठीक है, वो डिस्गाइज होती है और फिर वो एक लड़के लड़का बनकर वो जो यंग वुमेन है उससे शादी कर लेती है। ओके, तो ये इसकी स्टोरी है, अभी हम डिटेल में देखेंगे, समरी देखेंगे इसकी। Lived with her as her husband, taken from her own mouth since her confinement, pamphlet fictionalised report for seventeen forty six. उसके बाद जो नेक्स्ट वर्क है वो है आपका history of Tom Jones Foundling, ये हुआ था 49 में। और जो journey from the world to next है ये भी आपका 1749 में पब्लिश हुई थी। तो यहाँ तक आपके ये बेसिक आपका है कि नॉवल जो है उनके नाम आप लोगों को अच्छे से याद रखने कि इन केस पूछे जाएं कि ये किसका वर्क है तो आप इजीली इसको कर सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा फैक्ट याद रखिए क्योंकि सारा जो गेम है वो फैक्ट का ही है। चलिए अब सबसे पहले देखते हैं Shamila, an apology for the life of Mrs Shamila Andrews. इसमें मैंने जैसे आप लोगों को बताया कि जो शामिला वो है एक्चुअल में क्या है, आपकी एक पैरोडी है। अब पैरोडी क्या है, जिसमें फ़न किया जाता है। अगली जो पामेला जो वर्क है रिचर्डसन का, उसके बारे में थोड़ा सा आप स्टोरी समझेंगे तो आप लोगों को पता चलेगा। जो पामेला है उसमें एक चेस्ट वाइफ है, ठीक है, आ, हिंदी में शुद्ध हिंदी में बोलेंगे तो पवित्र नारी बोल सकते हैं, ठीक है। तो जो पामेला है ओके, आ, वो खुद को ऐसा शो करती है पूरे वर्क में कि वो बिल्कुल चेस्ट है, आ, और फिजिकली चेस्ट की बात हुई है यहाँ पे, ऑलराइट, सिर्फ फिजिकल चेस्टिटी की बात हो रही है। आ, तो यहाँ पर होता यह है कि जो पामेला है वो बहुत ज़्यादा रेजिस्ट करती है मिस्टर बी को। मिस्टर बी उसका मालिक है और जो पामेला है वो उसकी मेड सर्वेंट है, ठीक है, मेड है। तो जो मिस्टर बी है वो बहुत ज़्यादा सिड्यूस करता है पामेला को, बहुत कोशिश करता है, लेकिन जो पामेला वो है वो हमेशा रेजिस्ट करती है, मना करती है और मिस्टर बी लास्ट में परेशान होकर पामेला से ही शादी कर लेता है, या हम कह सकते हैं परेशान होकर या वो लास्ट में इम्प्रेस हो जाता है पामेला से, उसकी हैबिट्स से या उसकी चेस्टिटी से, आ, उसके वर्च्यूज से, उसके गुणों से, और वो लास्ट में मिस्टर बी जो है वो पामेला से शादी कर लेता है। अब यहाँ पर थोड़ा सा जो क्रिटिक्स हैं, ओके, क्रिटिक्स का मानना ये है कि जो पामेला है उसने रिवर्स साइकोलॉजिकल गेम खेला है, किससे, मिस्टर बी से, क्योंकि मिस्टर बी क्या है, एक अमीर आदमी था, पामेला एक क्या थी, मेड, मेड थी। तो एक मेड ने अपने अपने मालिक को जो उसका जिसने उसे अपने घर पर रखा है, उस मेड ने रिवर्स साइकोलॉजिकल गेम खेला अपने मालिक पे और फिर उससे शादी कर ली। तो इसका मतलब जो पामेला थी वो भी क्या थी, आ, अपने जो उसके हम कह सकते हैं कि जो उसका आइडिया है वो बिल्कुल क्लियर नहीं था, या वो बिल्कुल चेस्ट नहीं थी, या वो हम ये नहीं कह सकते कि वो फुल ऑफ वर्च्यूज थी। ऑलराइट, तो इस बात को मजाक बनाने के लिए किसने, आ, henry fielding ने लिखा शामिला। अब जो शामिला है वो ठीक उल्टा है किसकी, पामेला की। पामेला क्या है, एक बहुत ही चेस्ट वर्चुअस जो है प्रोटैगनिस्ट है, शामिला उसका ठीक उल्टा है। तो देखते हैं अब स्टोरी को। This work is satirical burlesque novella by English English writer Henry Fielding. अभी हमने इसको देखा कि एक बर्लिस्क है और नोवेला है, एक पैरेड पैरोडी है, published in April 1741 under the name of Mister Cony Caber. यहाँ पर ये भी इम्पोर्टेंट है कि ये जो पब्लिश हुआ था, जो शामिला जो वर्क था वो मिस्टर कॉनी केबर के नाम से पब्लिश हुआ था। उसके फील्डिंग में, फील्डिंग ने खुद का कभी नाम इसमें नहीं लिया था। Fielding never admitted to writing this work. Fielding ने कभी ऐसा नहीं कहा कि ये वर्क शामिला जो वर्क है वो फील्डिंग ने लिखा है। ओके, उन्होंने इसे पब्लिश किसके नाम से किया था ये भी पूछा जा सकता है, mister Cony Caber. It was an attack on the novel Pamela 1740। तो जो पामेला नॉवेल है वो 1740 में क्या हुआ था, पब्लिश हुआ था, पब्लिश हुई थी। जैसा मैंने आपको स्टोरी बताई पामेला की, तो ये अटैक था उस पर। Fielding's contemporary and rival Samuel Richardson. तो जो पामेला है वो, वो आपकी किसकी है, रिचर्डसन की है। तो फील्डिंग उसी टाइम पे थे और उनके राइवल थे, उनके प्रतिद्वंदी थे, कंटेम्प्रेरी भी थे, उसी टाइम पे थे। This work is like Pamela in epistolary form. यहाँ पर एक वर्क आया है, वर्ड आया है epistolary. Epistle, epistle means epistle, ठीक है, यहाँ पे लिख लेते हैं एपिस्टल। तो जो एपिस्टल होता है उसका मतलब होता है लेटर्स। ओके, तो लेटर्स तो होता यह है कि जिस जो ये नॉवेल है, चाहे आप पामेला को अगर आपने पढ़ा होगा तो उसमें क्या होता है, पामेला पूरा बहुत सारे लेटर्स लिखती है अपने पेरेंट्स के लिए और पूरे लेटर्स के थ्रू कम्युनिकेशन होता है उसके पेरेंट्स के। तो जिस भी वर्क में लेटर्स के थ्रू कम्युनिकेशन होगा उसे एपिस्टोलरी वर्क कहेंगे। अब देखते हैं समरी। तो समरी में क्या करना है आपको, सबसे पहले आप जो ये मैंने रेड कर रखे हैं उनको आप बड़े ध्यान से देखिए कि आपको कैरेक्टर्स भी पूछे जाते हैं कि कौन सा किस कैरेक्टर में था, इसीलिए स्टोरीज मैंने रखी हैं। पूरी वीडियो आपको पूरी देखनी है और अगर आपको पसंद आए तो थम्स अप करके जाइए, एक कमेंट जरूर लिख के जाइए। तो शामिला है, ओके, और चलिए पामेला तो आ, दूसरा वर्क है उसके बारे में, लेकिन यहाँ पर जो नेक्स्ट कैरेक्टर है वो है आपका पार्सन थॉमस टिकल टेक्स्ट। ओके, और ये है आपका parson J Oliver. Parson J Oliver हो गया, शामिला हो गया, ये आप अपनी लिस्ट बना सकते हैं। हेनरिटा मारिया ऑनरेरा एंड्रयूज, और कुछ यहाँ पर है जैसे master Booby, Mrs Jukes, Mrs Jervis and रिवो रेवरेंड आर्थर विलियम। तो एक और चीज़ है यहाँ पर कि जो पामेला है उसमें भी मिस मिसेस जूकस है और मिसेस जर्विस है। ओके, तो चलिए अब स्टोरी देख लेते हैं थोड़ा सा, क्योंकि हम बहुत डिटेल हमें स्टोरी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। आपको जो कैरेक्टर है वो पता होनी चाहिए, जो मेन इंसिडेंट है वो पता होनी चाहिए, और स्टोरी की जो थीम है वो पता होनी चाहिए। उससे थीम से ये होता है कि हमें वर्क ज़्यादा टाइम तक याद रहता है। तो चलिए, इसलिए Shamila's life is copy of life life of Pamela Andrews. जो शामिला है वो लाइफ किसकी, पामेला एंड्रयूज की लाइफ की कॉपी है। The main heroine of Pamela, जो कि किसकी हीरोइन थी, पामेला की हीरोइन थी। The story of novel starts with a letter from a parson Thomas Tickle Tickletext. जो पार्सन थॉमस टिकल टेक्स्ट है उसके लेटर के साथ में ये स्टोरी शुरू होती है। तो लेटर से आपको याद आया होगा कि ये एपिस्टोलरी वर्क है। To his friend parson J Oliver, वो किससे बात करने के लिए लेटर भेजा है, पार्सन जे ऑलिवर के लिए लेटर भेजा है। Tickletext is completely smitten. अब स्मिटन वर्ड का मतलब होता है loved too much by Pamela, and insist insist Oliver gives the book a read. यहाँ पे पामेला लिखा हुआ है, एक्चुअल में ये है आपका शामिला। ओके, तो insist Oliver gives this book gives the book a read. Oliver reveals her true nature is not so virtuous. Oliver जो है, पार्सन ऑलिवर, वो उसको बताता है या उसे uh, वो इस बात को बाहर लाता है कि जो शामिला है वो बहुत ज़्यादा वर्चुअस नहीं है। He has letters to prove her real characters character, और जो ऑलिवर है वो उसका जो कैरेक्टर uh, है उसको प्रूव करने के लिए उसके पास लेटर्स भी हैं। The rest of the story is told in letters between the major characters. जो बाकी स्टोरी है वो टोटल आपके लेटर्स के थ्रू बोली गई है, इसलिए आपकी ये है एपिस्टोलरी नॉवल। ओके, बार बार इसलिए रिपीट कर रहा हूँ कि आपको ये टर्म बिल्कुल अच्छे तरीके से याद हो जाए। Between the major characters characters such as Shamila, her mother, और जो शामिला है उनकी जो मदर है उसका नाम है Henrietta Maria Honora Honora Andrews. Okay, तो इनके बीच में तो वहाँ पर शामिल जो पामेला वाली स्टोरी है उसमें पामेला और उसके फादर के बीच में कम्युनिकेशन होता है। ओके, यहाँ पर जो कम्युनिकेशन होता है वो मदर और शामिला के बीच में होता है। मदर का नाम आप याद रख लीजिए, काफ़ी बड़ा है।
Who is un, uh, unwed in this version and Master Booby, Mr. Jukes, Mr. Jervis and Reverend Arthur Williams much like Pamela. ये मैंने आप लोगों को बताया कि ये जितने भी आपके कैरेक्टर्स हैं ये आपके पामेला में भी हैं। Her father is not present at all. और यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो शामिला है, क्वेश्चन आ सकता है कि लेटर्स किसको भेजे गए थे, ओके, तो पामेला में जो है वो फादर को ज़्यादा लेटर्स होते थे या फादर बहुत ही एक्टिव वहाँ पर थे। पामेला में जो फादर है वो क्या है, एक्टिव है, लेकिन जो शामिला है उसमें क्या है, फादर प्रेजेंट ही नहीं है। चलिए अब नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। In Shamila we also learn that instead of being a kind, humble and chaste servant, देखिए जो पामेला थी वो क्या थी, काइंड थी, हम्बल थी और चेस्ट सर्वेंट थी, लेकिन जो शामिला है वो ठीक उल्टा है। पामेला हुज ट्रू ना true name turns out to be Shamila, और जो पामेला है इस वर्क में उसका नाम क्या है, Shamila, is in fact a wicked, वो ठीक उल्टा है, ओके, वो काइंड थी, हम्बल थी, चेस्ट थी, ये क्या है, विकेड है, lascivious creature, daughter, uh, daughter to a London prostitute. और जो शामिला है वो एक लंदन प्रोस्टिट्यूट की बेटी है इसमें, okay. And, uh, who schemes to entrap her master Squire Booby into marriage. और यहाँ पर वो पूरी तरीके से जो उसके मास्टर हैं स्क्वायर बूबी, ठीक है, आ, उसको वो ट्रिक करती है, इंट्रैप करने की कोशिश करती है मैरिज करने के लिए। Next is, uh, later, later however it was dis-, uh, discovered Shamila was having an affair with the reverend. और बाद में ये भी पता चलता है कि जो शामिला है उसका रेवरेंड के साथ में भी अफेयर होता है। तो आप देख सकते हैं जो शामिला है वो एग्जैक्टली अपोजिट बनाई गई है किसके, पामेला की। The verbal and physical violence of Richardson Mister B whose name is revealed to Booby, ठीक है, तो जो मिस्टर बी है वो पामेला वर्क में क्या है, मास्टर है, ओके, आ, और बहुत ज़्यादा क्या करता है, फिजिकल वायलेंस करता है, किस पे, पामेला पे। इस वर्क में उसका पूरा नाम बताया गया है, पामेला में मिस्टर बी का पूरा नाम नहीं बताया गया है, उसे हर जगह मिस्टर बी ही बताया है, लेकिन जो शामिला है उसमें इसका नाम मिस्टर बूबी रखा है। To his servant maid are hyperbolised. तो ये आपकी स्टोरी हो गई इस, अ, शामिला की। अब बात करते हैं the life and death of, uh, Jonathan Wild the great. The life and death of, uh, late Jonathan Wild, यहाँ पे आप लोगों को एक ही, अ, याद रखना है कि जोनाथन वाइल्ड यहाँ पे कैरेक्टर है।
The Great is a satiric work, ये भी क्या है आपका सटायर है। तो जो पिछला वर्क शामिला है वो भी सटायर था, ये क्या है आपका, ये भी सटायर है। ये भी क्वेश्चन हो सकता है कि ये किस, अ, जेनरा का वर्क है। ओके, तो ये भी आपका क्या है, सटायर है। It was published in, uh, 1743, ये 1743 में पब्लिश हुआ था। In Fielding's Miscellanies third volume, third volume में ये, अ, पब्लिश हुआ था। It is a satiric account of the life of London underworld boss Jonathan Wild. तो जो जोनाथन वाइल्ड है जिसकी ये स्टोरी है वो एक लंदन का अंडरवर्ल्ड बॉस है और वो कब से कब तक रहा, 1682 से 1725 तक है। It is an experiment in the various narrative genres that were popular at the time, serious history, criminal biography, political satire and picaresque novel. तो ये सारे जेनरा इसमें आ जाते हैं। पिकैरिस्क नॉवल किसे कहते हैं? जैसे अभी मैंने कहा एपिस्टोलरी आपको पता चल गया होगा। पिकैरिस्क में क्या होता है, जो आपका हीरो है वो आपका एक रोग कैरेक्टर होता है, ठीक है। आपका जो ओके पिकैरिस्क नॉवल में जैसा मैंने आपको बताया कि वो क्या होता है, एक आपका रोग कैरेक्टर होता है। जो रोग कैरेक्टर का मतलब बुरा कैरेक्टर होता है, उसमें कोई वर्च्यूज नहीं होते, उसमें कोई क्वालिटीज नहीं होते हैं। Some have argued that it is mainly a satire on Britain's first prime, uh, prime minister Robert Walpole. और उन्होंने, uh, ये भी बोला जाता है क्योंकि ये सटायर है जैसा हमने अभी देखा, तो ये किस पर सटायर माना जाता है, प्राइम मिनिस्टर रॉबर्ट वॉलपोल पर। ये एक तरह का ये आप क्वेश्चन बना सकते हैं अपने लिए। Who was continuously charged by his political enemies with allegations of corruption. तो जो रॉबर्ट वॉलपोल हैं उन पे काफ़ी सारे एलिगेशन थे करप्शन के, तो इस पर ही जोनाथन वाइल्ड लिखा गया था, ऐसा माना जाता है। अब देखते हैं summary. The book tells the satiric biographical, uh, story. The book tells the satiric, uh, biographical story of, uh, an early 18th century underworld boss Jonathan Wild. जैसे कि हमने देखा कि ये जोनाथन वाइल्ड अंडरवर्ल्ड बॉस की बायोग्राफिकल स्टोरी है। And from his birth in 1682 to until his execution, उसके एग्जीक्यूट कर दिया गया था, मार दिया गया था 1725 में। As a thief taker, Wild's job was to capture criminals and take them, uh, to the authorities in order to collect a reward. जो वाइल्ड था उसकी जॉब क्या थी, वो क्रिमिनल्स को पकड़ता था और फिर उसको अथॉरिटीज़ को देना था उसको। ओके, इससे उसको पैसा मिलता था। He made notorious profit from managing an underworld network for malefactors. और उन्होंने फिर इस बात का फ़ायदा उठाया और उसने वो इस बात के लिए क्या था, एक नोचरस, अ, बन चुका था और उसने दोनों तरफ से पैसा कमाना शुरू कर दिया था। Who paid him to avoid being denounced? Fielding's biography of Jonathan Wild allows him to satirize various aspects of English society at that time. और जो फील्डिंग था उसने इस बायोग्राफी से क्या किया था, जोनाथन वाइल्ड की जो बायोग्राफी थी उसने बहुत सारा इसको सटायराइज किया कि ENGLISH जो सोसाइटी थी उस टाइम की, उसके वेरियस आस्पेक्ट, अलग-अलग जो बातें थी उस टाइम सोसाइटी की, उन सभी बातों को उसने एक्सप्लेन किया, सटायराइज किया। It features an interpolated romantic story that is nowhere to be found in other account of the historical Wilde. So you can see that, um, there are so many, uh, things, but ये unnecessary है आपके exam purpose से। It has been argued that this was Fielding's way to rendering the criminal biography of Wilde into a novel of the kind that was becoming increasingly popular that time. तो ये जो, अ, अगर हम कहें कि एक kind of, uh, novel थी वो उस टाइम बहुत ही पॉपुलर थी। The history of Tom, Tom Jones बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वर्क आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी पूछा जाता है। The history of, uh, ये पूरा नाम आपको याद रखना है, the history of Tom Jones a foundling. The history of Tom Jones a foundling, often known simply as Tom Jones, जो शॉर्ट नेम है वो टॉम जोन्स है, is a comic novel by English playwright and, uh, novelist. ये Henry Fielding का वर्क है। ये एक बिल्डिंग्स रोमन है and a picaresque novel. Picaresque novel के बारे में मैंने आपको बताया। बिल्डिंग्स रोमन क्या होता है, अभी तक मैं आप लोगों को तीन, uh, टर्म बता चुका हूँ। एक एपिस्टोलरी जो था वो लेटर से रिलेटेड होता है, ठीक है। पिकारेस्क जो होता है वो आपका एक रॉक कैरेक्टर होता है, बुरा कैरेक्टर हीरो होता है। बिल्डिंग्स रोमन, बिल्डिंग्स रोमन में क्या होता है कि एक जो हीरो है उसका बचपन से, ओके, जब वो एक बच्चा होता है और जब वो एडल्ट बन जाता है तब तक की जो उसकी स्टोरी होती है वो पूरी स्टोरी दिखाई जाती है। It was first published on, uh, 28 of February 1749 in London and is among the earliest, uh, English works to be classified as novel. और, uh, इसको एक, uh, इसको नॉवल, uh, क्लासीफाई किया गया है और ये जो पब्लिश हुई थी वो 1749 में लंदन में हुई थी। It is the earliest novel mentioned by W. Somerset Maugham in 1948 book Great Novelist the and their novels among the 10 best novels of the world. इसको 10 best novel among the world 1948 में, अ, अगर हम देखें तो मेंशन किया गया था। The novel is highly organised despite its length और काफ़ी अच्छे से इसको पूरी तरह से मैनेज किया गया था। बहुत लंबी नॉवल है लेकिन स्टिल काफ़ी अच्छे से इसको ऑर्गेनाइज किया गया है। Samuel Taylor Coleridge argued that it has one of the three most perfect plots ever planned. तो जो एस टी कॉलरिज ने कहा था, तो ये पूछा जा सकता है कि three most perfect plot, plots ever planned में फील्डिंग की कौन सी जो नॉवल है उसको मेंशन किया गया है, ठीक है, और उसके साथ कौन-कौन से और चीज़ें प्लॉट के लिए। तो जो एस टी कॉलरिज हैं उन्होंने कहा था कि जो तीन परफेक्ट प्लॉट लिखे गए हैं, ठीक है, तीन जो हैं परफेक्ट प्लॉट लिखे गए हैं आज तक के, आ, वो लिखे गए थे Oedipus Tyrannus, the Alchemist and the Tom Jones. ये तीन जो थे वो सैमुअल टाइलर कॉलरिज ने बताए थे। It became a best seller with four editions published in its first year alone, और ये बेस्ट सेलर रही थी फोर एडिशन तक, and it is generally regarded as Fielding's greatest book and as influential English novel. आज भी इसे एक uh, बहुत अच्छी इन्फ्लुएंशियल ENGLISH नॉवल माना जाता है। समरी इसकी देख लेते हैं। The narrator provides the that his purpose in the text will be the explore human nature. यहाँ पे जो नैरेटर है, ओके, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो नैरेटर है उनका पर्पस क्या बताया गया है टॉम जोन्स में, तो उनका पर्पस था ह्यूमन नेचर को एक्सप्लोर करना, ह्यूमन नेचर को जानना। As such his story veers between several extremes, comedy and tragedy, low and high society, moral and base. यहाँ पे जो टॉम जोन्स है उसको कॉमेडी एंड ट्रेजिडी दोनों आपको देखने को मिलेंगे। Low and high society England की देखने को मिलेगी, मॉरल एंड बेस दोनों तरह के कैरेक्टर आपको दोनों वर्क में देखने को मिलेंगे। यहाँ पे Squire Allworthy, a man defined by his interminable kindness, जो स्क्वायर ऑलवर्दी है वो बहुत ही अच्छा इंसान है। Returns to his Somersetshire estate to find a child abandoned in his bed. तो जो स्क्वायर ऑलवर्दी जो है वो वापस आते हैं तो देखते हैं कि अपने बेड पर एक बच्चा आ, है जिसको वहीं पे छोड़ दिया गया है। He gives the child to his sister Bridget. जो नेक्स्ट इसमें कैरेक्टर है, कैरेक्टर्स के नाम आप ज़रूर नोट कर लीजिए, जैसे स्क्वायर ऑलवर्दी हो गया, टॉम हो गया और ब्रिजेट हो गई, उनके सिस्टर स्क्वायर ऑलवर्दी की सिस्टर है Bridget, to look after, and they investigate to determine that the child's mother is a young woman named Jenny Jones. अब उन्हें बाद में पता चलता है कि जो चाइल्ड की मदर है वो है आपकी Jenny Jones. She leaves the area and Allworthy decides to raise the boy Tom Jones, और उसका वो नाम रख लेते हैं टॉम जोन्स। जो स्क्वायर ऑलवर्दी है वो इस बच्चे को रेज करता है, उसको पालता है। Tom is brought up alongside Allworthy's nephew Bell Blifil Bridget's sons, और जो बिलफिल है वो ब्रिजेट का बेटा है। ब्रिजेट कौन थी? आपकी ऑलवर्दी की सिस्टर। तो उन्होंने डिसाइड कर लिया होता है कि टॉम जोन्स को पालेंगे। They are educated by two men of different outlook, Slocum and Squire. तो यहाँ पर जो दूसरे हैं, दो और कैरेक्टर अगर हम देखें तो एक है आपका चौकम एंड दूसरा है Squire. Blifil is miserable and jealous boy. जो बिलफिल है वो एक मिजरेबल लड़का है और वो जेलस भी करता है। Tom is an impetuous character. Impetuous means for learning, he wanted to learn lots of things. तो हम कह सकते हैं उत्सुक, अगर हिंदी का वर्ड यूज करें तो टॉम जो है, Tom is ambitious character who supports his friend the poor game keeper Black George Seagrim. उनका एक पुअर गेम कीपर है, उसका नाम है Black George Seagrim. Even when that support causes him trouble, और जो टॉम है वो अपने उस फ्रेंड का सपोर्ट करता है और उस चीज़ से उसे परेशानियाँ भी झेलनी पड़ती हैं। Meanwhile through his relationship with Squire Weston, Allworthy, Allworthy's boorish but affable neighbour, Tom slowly falls in love with the squire's daughter Sophia. अब यहाँ पे नेक्स्ट कैरेक्टर आता है, वो आती है सोफिया, और सोफिया से प्यार हो जाता है टॉम को, who also comes to love him, और जो सोफिया है वो भी उससे प्यार करना शुरू कर देती है। However, Tom can not pursue Sophia because his girlfriend Molly, daughter of Black George, grows pregnant with, uh, what he believes to be his son. और यहाँ पर होता यह है कि जो मॉली है वो, uh, टॉम के साथ में, uh, she becomes pregnant, and इस बात से जो सोफिया है वो उसके साथ में अटैच नहीं हो पाती। When he is revealed not to be the father of Molly child, अब बाद में पता चलता है कि जो मॉली का जो बच्चा है वो टॉम का नहीं है। Alright, Tom is free to pursue his emerging love for Sophia. अब यहाँ से फिर से स्टोरी शुरू होती है कि जो टॉम है वो सोफिया को परस्यू कर सकता है, मीन्स उसके साथ जा सकता है। Blifil conspires against Tom and he is unjustly turned out of Allworthy's house and away from Sophia. तो यहाँ से बिलफिल जो है वो, आ, जैसा कि हमें पता है कि वो क्या था, जेलेसी, आ, की भावना रखता था टॉम के लिए, तो कंस्पायर करता है, ओके, षड्यंत्र करता है, और जो जिससे कि जो टॉम है उसको वहाँ से भगा दिया जाए, ऑलवर्दी के घर से भगा दिया जाए और वो सोफिया से दूर हो जाए। Further because Tom is a bastard child, और जो टॉम है वो एक बास्टर्ड चाइल्ड है, उसके पेरेंट्स का पता नहीं है। Squire Western refuses to support Tom suit, uh, for Sophia, और जो स्क्वायर वेस्टर्न है वो अपनी बेटी सोफिया को का हाथ उसे नहीं देना चाहता क्योंकि वो बास्टर्ड है। And instead wishes her to marry Blifil so that he can consolidate their lands. और यहाँ पर वो चाहता है कि शादी किससे हो, बिलफिल से हो जाए, जिससे कि उसे पूरे जो लैंड्स हैं वो भी मिल जाएं, क्योंकि टॉम के पास कोई भी चीज़ के, आ, हम कह सकते हैं, इनहेरिट उसे कुछ चीज़ नहीं मिलनी थी क्योंकि उसके कोई पेरेंट्स नहीं थे। सोफिया हेट्स बिलफिल, लेकिन सोफिया बिलफिल को पसंद नहीं करती है। And tortured by her father cruel insistence, और उसके फादर उसको बहुत ज़्यादा क्या करते हैं, टॉर्चर करते हैं। Allworthy gives Tom a fair sum of, uh, money to support himself, but it is stolen by Black George. जो ब्लैक जॉर्ज है वो पहले तो जो ऑलवर्दी है वो टॉम को काफ़ी सारा पैसा देते हैं।
कि वो खुद को सपोर्ट कर पाए। लेकिन होता यह है कि जो ब्लैक जॉर्ज था वो इसको चोरी कर देता है। Tom considers joining the military. अब uh, जो टॉम है वो सोचता है कि मैं कहाँ जाऊँगा, मिलिट्री में जाऊँगा। तो यहाँ पे आप देख लीजिए कि उनकी जो पूरी स्टोरी है, लाइफ की स्टोरी है टॉम की, वो पूरी बताई जा रही है। तो इसी को हम बिल्डिंग्स रोमन नॉवेल कहते हैं। और जो टॉम है वो एक्चुअल में बहुत अच्छा कैरेक्टर उसका नहीं होता है, तो उसे हम आ, कह सकते हैं कि एक पिकैरिस्क नॉवल भी ये है। ही मीट्स अप पार्ट्रिज। अब वो किससे मिलता है? यहाँ पर पार्ट्रिज से मिलता है, a teacher cum barber whose reputation was ruined when he was believed to be Tom's father years before. और जो पार्ट्रिज है वो ऐसा माना जाता है कि वही टॉम का फादर है। Partridge initially believes that he can return to Allworthy's favour if he reunites the men with Tom, but Partridge ultimately becomes a devoted companion along the way. Tom frequently uh, shows his benevolent uh, spirit by helping an unsuccessful highwayman, a beggar, and a lady in distress, all gestures which are richly repaid later in the novel. अब जो टॉम है वो एक अपनी बेनेवलेंट स्पिरिट, एक उदार जो स्पिरिट है उसकी, उसको दिखाता है, उसको शो करता है। वो एक हाईवे मैन, एक beggar, a lady in distress, इन सभी की वो मदद करता है। बाद में हम देखेंगे कि इन चीज़ों का उसे फ़ायदा मिलता है। Sophia is locked up for refusing to marry Blifil. यहाँ पे फिर सोफिया की स्टोरी आती है कि जो सोफिया है उसने खुद को लॉक्ड अप, उसको लॉक्ड अप कर दिया गया है, उसे बंद कर दिया गया है क्योंकि उसने बिलफिल से शादी करने के लिए मना कर दिया। She flees. Both Tom and Sophia try to locate each other on their respective journeys to London. अब वो वहाँ से भाग जाती है और घर से भाग जाती है। टॉम और सोफिया दोनों लंदन जाते हुए एक दूसरे से मिलने का प्रयास करते हैं। She discovers he has slept with Mrs Waters, a woman he rescues. और बाद में उसे पता चलता है सोफिया को कि जो टॉम है, सोफिया जब लंदन जा रही है, राइट, तो सोफिया लंदन जा रही है, जो टॉम है वो भी लंदन जा रहा है। बीच में टॉम एक मिसेस वाटर्स को रेस्क्यू करता है और जो सोफिया है वो सोचती है कि वो मिसेस वाटर के साथ में आ, सोया होगा। A woman he rescues and that he is mentioning her name to strangers and she decides he must not love her. और अब सोफिया को लगता है कि उसे उसे टॉम को प्यार नहीं करना चाहिए। She then heads heads to London and Tom follows her. जो सोफिया है वो लंदन चली जाती है, टॉम उसके पीछे जाता है। While in London, Tom's take up with the promiscuous and wily uh, Lady Bellaston, with whom Sophia is staying. Sophia जो है लंदन में लेडी बेलास्टन के साथ में रह रहा है। She promises to help him but endeavours to keep the lovers apart और वो कहती है कि वो सोफिया की मदद करेगी। Sophia is also roughly courted by Lord Fellamar. Her aunt Lady Western is anxious for her to marry him. अब यहाँ पर जो उसकी आंट है लेडी वेस्टर्न, वो चाहती है कि उसकी शादी, जो सोफिया की शादी है वो आ, उससे हो जाए, लॉर्ड फेलामर से हो जाए। And wherever her father is still adamant that she will marry Blifil. अब यहाँ पे क्या है, उसके जो फादर हैं वो अभी भी एडमेंट हैं, बिल्कुल अड़े हुए हैं कि जो सोफिया है उसकी शादी किससे होगी, बिलफिल से। Sophia decides she will marry no one without her father's consent, और वो डिसाइड कर लेती है कि वो किसी से शादी नहीं करेगी विदाउट फादर के कंसेंट के कंसेंट के कि जब तक उसके फादर मान नहीं जाते। But will also not be told whom to marry, और ये भी वो चाहती है कि वो आ, उस इंसान से भी शादी नहीं करेगी जिसको कि कहा जाए, मीन्स उसके फादर अगर उससे ज़बरदस्ती शादी करवाना चाहते हैं तो नहीं करेगी। Tom is innocently caught up in a duel and imprisoned. अब जो टॉम है वो एक जगह डुअल में पड़ जाता है, किसी से उसका झगड़ा होता है और उसे जेल में डाल दिया जाता है। His friend Nightingale, loyal companion Partridge and devoted landlady Mister Mrs Miller investigate the course of Tom's imprisonment and sustain his contact with Sophia. अब यहाँ पर जो उसका फ्रेंड है और लॉयल कंपेनियन है पार्ट्रिज का और डिवोटेड लैंड लेडी है Mrs Millers investigate the course of, तो जो है वो सभी लोग तो वो तो वो सभी जानने की कोशिश करते हैं कि जो टॉम का इम्प्रिजनमेंट है वो कि क्यों हुआ और किस तरह से हुआ। Alright, there is tension when it is initially believed that Mrs Waters is Tom's mother. अब यहाँ पर थोड़ा सा इनिशियली एक बहुत बड़ी टेंशन हो जाती है क्योंकि uh, जो मिसेस वाटर्स है uh, ये माना जाता है कि वही टॉम की मदर है, but this is reveal to be untrue, और बाद में ये अनट्रू मान लिया जाता है क्योंकि यहाँ पर जो टेंशन थी वो इस बात की थी because Tom was slept with Mrs Waters. जो इस वर्क में है जो टॉम है he was with Mrs Water, तो इस बात से काफ़ी टेंशन हो जाती है। Allworthy is shocked to believe discover that Tom is his nephew. Allworthy को बाद में पता चलता है कि जो टॉम है वो एक्चुअल में उसका नेफ्यू है। Bridget's illegitimate but first born son, और जो ब्रिजिट थी उसका इलिजिमेट और फर्स्ट बॉर्न सन था।
And that Blifil has known about this since his mother's death. और बिलफिल को ये बात बहुत पहले से पता थी, इसलिए बिलफिल नहीं चाहता था कि टॉम की ये बात सभी को पता चले। It is discovered that Blifil engineered Tom's imprisonment to get him out of the way. और जो बिलफिल है वही क्या करता है, टॉम को जेल में भिजवाता है जिससे कि वो उसके रास्ते से हट जाए। क्योंकि अगर आप ब्रिटिश सोसाइटी की उस टाइम बात देख बात करें तो अगर there are not only British society, we can talk about any society जहाँ पे टू ब्रदर हों, so both will get the things, inheritance जो होगा दोनों में बांटा जाएगा। तो यहाँ पर ये होता है कि जो टॉम है उसको भी इनहेरिटेंस मिलेगा, इसलिए बिलफिल नहीं चाहता कि टॉम की जो आइडेंटिटी है वो रिवील हो। आ, वो चाहता है कि उसे एक फॉस्टर चाइल्ड या हम कहें बास्टर्ड चाइल्ड की तरह ही उसको ट्रीट किया जाए। The charges against Tom are dropped and his marriage to Sophia is blessed by both Allworthy and Squire Western. अब जो हमने पिछले बार बात की थी कि उन्होंने सभी की मदद की थी टॉम ने, तो इसलिए इसका फ़ायदा मिलता है उसे बाद में। अब जो चार्जेस थे टॉम के वो ड्रॉप हो गए हैं, हट गए हैं और सोफिया से उसकी शादी हो गई है। ऑलवर्दी और स्क्वायर वेस्टर्न ने उसे ब्लेस किया है। बिलफिल इज बैनिश्ड, अब बिलफिल को वहाँ से भगा दिया गया है, बैनिश कर दिया गया है। But has an annuity from Allworthy and Tom, उसे ऑलवर्दी और टॉम से कुछ पैसा मिलता है। Sophia and Tom live happily close to Nightingale's and Mrs Miller's daughter Nancy, whose union Tom facilitated. यहाँ पे टॉम और uh, जो सोफिया हैं फाइनली हैप्पीली रहना शुरू होते हैं नाइटिंगल में जगह में। And Partridge is giving an annuity to start a new school and marries Tom's first girl Molly Seagrim. और जो पार्ट्रिज है उसकी जो शादी हो जाती है मॉली सीग्रिम के साथ में हो जाती है। तो इसी के साथ ये ख़त्म होता है। अब हम अगला जो है उस स्टोरी को देखते हैं। Amelia. Amelia is again a novel by Henry Fielding and it is a sentimental novel. ये एक सेंटिमेंटल नॉवल है, पब्लिश हुई थी 1751 में। It was the fourth and final novel written by Fielding. ये फोर्थ नॉवल है और फाइनल नॉवल है। And it was printed in only one edition. ये सिर्फ एक ही एडिशन इसका आया था। While the author was alive, although 5000 copies were published for the first edition, और 5000 इसमें कॉपीज पब्लिश हुई थी। Amelia follows the life of Amelia and Captain William Booth. यहाँ पे दो आपको कैरेक्टर यहाँ पे मिल जाएंगे कि विलियम बूथ और एमिलिया हैं एंड दे आर मैरिड, दोनों के दोनों शादी हो रखी है दोनों की। It contains many allusion of classical literature And focuses on the theme of marriage and feminine intelligence. इसमें जो थीम है वो मैरिज और फेमाइन इंटेलिजेंस है। But Fielding's stance on gender issue can not be determined because of the lack of authorial commentary discussing the matter. Although the novel receives praise from many writers and critics, it received more criticism from uh, Fielding's competition, possibly resulting the paper war in which author was involved. यहाँ पे जो पेपर वॉर था, तो ये पेपर वॉर आप लोगों को याद आएगा कि जो पिछला जो हमने देखा शामिला, ऑलराइट, तो वो भी इसी पेपर वॉर का नतीजा था, क्योंकि उन्होंने रिचर्डसन के साथ जो किया था पामेला के लिए लिखा था, तो इसी तरह का पेपर वॉर उस तरफ चल रहा था कि एक राइटर दूसरे को अटैक करता था, दूसरा पहले को अटैक करता था, इसी को पेपर वॉर कहा जाता है। Although this brings about jokes at Amelia's behalf, uh, Booth refuses to regard her as anything but beautiful. अब यहाँ पे दो आपको याद रखने हैं, Amelia and Booth. Okay, Amelia by contrast resists the attention paid by her by several men in William's absence and says, uh, stays faithful to him. और एमिलिया है जो uh, यहाँ पर जो स्टोरी है वो ये है कि वो ये है कि जो बूथ है, ऑलराइट, उसका हस्बैंड है, वो उसकी रिस्पेक्ट नहीं करता और उसको सिर्फ ब्यूटीफुल मानता है, बाकी ये मान सकते हो कि इंटेलिजेंट नहीं मानता या वेल बिहेवियर जो भी आप मान सकते हैं, लेकिन वो सिर्फ ब्यूटीफुल मानता है। जो अमीलिया है उसको बहुत सारे लोग अटेंशन देते हैं, सेवरल मैन अटेंशन देते हैं, लेकिन फिर भी विलियम के एब्सेंस में, लेकिन वो फिर भी क्या होती है, वो विलियम के लिए बिल्कुल फेथफुल रहती है। शी फॉरगिव्स हिज ट्रांसग्रेशन, और वो उसको हर चीज़ के लिए माफ़ करती है जो भी वो करता है। But Williams William soon draws them into trouble again as he accrues gambling debt trying to lift the couple out of poverty. और जो विलियम है वो क्या करना शुरू कर देता है, गैम्बलिंग करना शुरू कर देता है। यहाँ से प्रॉब्लम्स होनी शुरू हो जाती है। He soon finds himself in debtors prison, और उसे डेटर्स के प्रिजन में डाल दिया जाता है थोड़े दिनों के बाद। Amelia then discovers that she is her mother's heiress and the debt being settled. अब जो अमीलिया है उसे पता चलता है कि जो उसकी मदर के पास जो भी पैसा है वो उसको मिलेगा, और वो जो आ, उसने डेट लिया होता है, ओके, मिलिया विलियम ने, वो इसको सेट सेटल कर देती है। विलियम इज़ रिलीज्ड और विलियम को जेल से बाहर निकाल दिया जाता है। And the couple retires to the country, और जो कपल है वो दोनों आ, जो कंट्री है वहाँ चले जाते हैं। कंट्री का मतलब यहाँ पे गांव से मतलब होता है। The second edition contains many changes to the text. जो सेकेंड एडिशन बना था उसमें काफ़ी सारे चेंजेस थे। A whole chapter on the dispute between doctors was completely removed along the various section of dialogue and praise of uh, Glastonbury waters. तो ये सारे चैप्टर्स उसमें से हटा दिए गए थे। Edition was, uh, edition also contains many new passages such as the addition a scene in which doctor repairs Amelia's nose, Booth remarks on the surgery and uh, Booth is uh, talking to Miss Matthews. तो ये जो हैं उसमें कुछ न्यू पैसेजेस डाल दिए गए थे कि ये अमेलिया की जो नोज का डॉक्टर रिपेयर करता है और बूथ उस पर रिमार्क करता है सर्जरी पे। ये आपका बुक सेकंड चैप्टर फर्स्ट का एक सीन है जो सेकंड एडिशन में ऐड कर दिया गया था। नेक्स्ट जो वर्क है वो है आपका the female husband. Female husband, इससे आप लोगों को पता चल गया होगा कि जहाँ पे दोनों ही मींस वाइफ एंड हस्बैंड दोनों ही फीमेल हैं। Right, so let's start. The female husband depicts Hamilton as a tireless trickster. ये जो हैमिल्टन है वो क्या है, आपकी एक ट्रिकस्टर है, लोगों को झूठ बोलकर फंसाती है। Alright, driven by both desires and habit to enter into new scheme of impersonation, fraud and sexual. Impersonation का मीनिंग होता है जब हम किसी दूसरे की आइडेंटिटी ले लेते हैं, जैसा कि मैं आ, किसी का नाम लेकर कुछ करना शुरू कर दूं, जैसे कई लोग आ, करते हैं कि आ, कई जगह शो करते हैं कि हम पुलिस वाले हैं, पुलिस वाले की यूनिफॉर्म पहन के चले जाते हैं। So that is called impersonation. तो वो भी यही करती है, वो इम्पर्सनेशन करती है और वो डिस्गाइज होती है एज अ बॉय, और वो हर जगह कैसे जाएगी, हर जगह बॉय बन के जाती है। कंक्वेस्ट डिस्पाइट रिपीटेड फेलियर, और उसका जो है उसे रिपीटेड फेलियर मिलते हैं, जगह जगह वो पकड़ी जाती है, हर जगह उसका पता चल जाता है, but still she keep on going. She dresses as a man, वो हर जगह एक एज अ मैन ड्रेस होती है। Pretends to be Methodist preacher, और uh, हर जगह वो मेथोडिस्ट प्रीचर बन के जाती है। शी मीट्स मिसेज रशफोर्ड। तो आप लोग हैमिल्टन हो गया, मिसेज रशफोर्ड हो गया, ये आपके इंपॉर्टेंट कैरेक्टर हैं यहाँ पर। A wealthy sixty year old widow, जो मिसेज रशफोर्ड है वो क्या है आपकी सिक्सटी एट ईयर्स की विडो है। She takes her to be, यहाँ पे आपका है she, she takes her to be a lad of about eighteen. वो सोचती है, जो मिसेज रशफोर्ड है वो सोचती है कि ये अट्ठारह साल का कोई लड़का है। Tempted by the money she will get as a husband.
और जो 68 इयर्स की विडो है वो सोचती है कि जो ये 18 साल का लड़का है मैं इसको पैसे से क्या कर लूँगी, टेम्प्ट कर लूँगी, अट्रैक्ट कर लूँगी और इसे अपना हस्बैंड बना लेती हूँ। हैमिल्टन मैरिज मिसेस रशफोर्ड, और जो हैमिल्टन है वो मिसेस रशफोर्ड से शादी कर लेती है क्योंकि वो डिस्गाइज है as a man. Okay, remember this. According to Fielding she was able to deceive her bride by mean which decency forbids me even to mention. अब यहाँ पे जो, अ, जो फील्डिंग है उन्होंने खुद भी इस वर्क के बारे में ये लिखा था कि वो किसी भी ब्राइड को क्या कर सकती थी, डिसीव कर सकती थी, धोखा दे सकती थी, और जो मेरी डिसेंसी है, मीन्स फील्डिंग की जो डिसेंसी है वो उसे रोकती है कि वो किस तरह से डिसीव करती थी, इस बात को वो नहीं बता सकता किसी को भी। ऑलराइट, सो ये है आपका फील्डिंग ने रिमार्क किया था अपने वर्क के ऊपर। The bride eventually discovers Hamilton sex. अब यहाँ पे क्या होता है, जो ब्राइड है उसे फाइनली पता चल जाता है कि ये क्या है, एक बॉय नहीं है। Hamilton is forced to flee. अब हैमिल्टन को वहाँ से भागना पड़ता है। She she uses various aliases to marry. वो बहुत सारी जगह जाके लोगों से शादियाँ करती है। Other women by repeatedly forced to flee when truth is discovered. और वो बार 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 उसे वहाँ से भागना पड़ता है जब भी ट्रूथ क्या होता है, डिस्कवर्ड होता है। Later she is arrested and persecuted. उसे प्रोसिक्यूट किया जाता है, उसे इम्प्रिजनमेंट किया जाता है और उसे अरेस्ट किया जाता है। Alright, next is she is sentenced to imprisonment. यहाँ पे एक uh, जो इम्पोर्टेंट है, यहाँ पे आपको याद रखना है कि उसको पब्लिक विपिंग का पनिशमेंट मिलता है। Okay, public whippings in the market towns of Somerset. तो यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है कि कहाँ उसको ये पनिशमेंट मिली थी। तो एक बार हम फिर से सारे जो वर्क हैं उनका रिवीजन करते हैं 15 मिनट्स में। आप लोग ध्यान से सारे कैरेक्टर्स देखिए। तो सबसे पहले हमने देखा कि जो henry fielding है, हम इसमें कैरेक्टर्स को एक बार रिवीजन कर रहे हैं, आप लोगों को याद हो जाएगा। तो शामिला हो गया आपका पहला, जोसेफ एंड्रयू हो गया, okay, adventure of Joseph Andrews हो गया, life death of Jonathan Wild, तो आप इसे नाम से याद रख सकते हैं, okay, and Jonathan Wild and the female husband the last, and the history of Tom Jones a foundling, and the character a journey from the world to the next. ये आपके वर्क हो गए। यहाँ पर आप एक शॉर्टकट के जरिए पूरा याद रख सकते हैं henry fielding के सारे वर्क्स, अगर आप लोगों को नहीं पता तो ये आप इस तरह से याद रख सकते हैं एक शॉर्टकट के जरिए कि Tom says to Jonathan Wild, Jonathan Wild that Joseph Andrews, okay, this work Joseph Andrews, from here you will start. Tom, Tom Jones says to Jonathan Wild that Joseph Andrew has a female husband, so it is a shame. Okay, so shame Shamela. तो आपकी जो लाइन बनेगी वो इस तरह से बनेगी, Tom Jones says to Jonathan Wild that Joseph Andrew has a female husband, that's why it is a shame. Okay, so with this you can remember this one. Shamela की जो स्टोरी है उसे शॉर्ट में समझ लीजिए, शॉर्ट में आप लोग याद रख लीजिए कि जो शामिला है उनका जो, उसका जो मास्टर है वो है आपका मास्टर बूबी, और जो, अ, मास्टर बूबी को क्या करना, करने की कोशिश करती है, जिस तरह से, अ, पामेला वर्क में मिस्टर बी जो था, जिसका मिस्टर बूबी बाद में नाम होता है इसमें, वो मिस्टर बूबी क्या करने वाला है, पामेला को सिड्यूस करता है और वो उसे लास्ट में, अ, मैरिज कर लेता है, उससे उसे शादी कर लेता है। उसी तरह से यहाँ पर क्या है, जो शामिला है ठीक उल्टा है, जो बहन है पामेला की बहन बताई गई है फील्डिंग के द्वारा, तो वो क्या करती है, मास्टर बूबी को, अ, सिड्यूस करती है, उसको, अ, शादी के लिए ट्रिक करने की कोशिश करती है। नेक्स्ट स्टोरी देखते हैं। नेक्स्ट स्टोरी है आपकी जोनाथन वाइल्ड की। अब जो जोनाथन वाइल्ड है वो एक्चुअल में ये माना जाता है कि जो, अ, प्राइम मिनिस्टर रॉबर्ट वॉलपोल हैं, ओके, उन पे बहुत सारे एलिगेशन और करप्शन के चार्जेस लगे थे, इसलिए उन्होंने सटायर, इस सटायर को लिखा था। जोनाथन वाइल्ड को, अ, रिप्रेजेंट करवाया था, उसके बारे में स्टोरी बताई थी। जोनाथन वाइल्ड था कौन? ये एक अंडरवर्ल्ड से रिलेटेड था। टॉम जोन्स की स्टोरी देख लेते हैं। जो टॉम जोन्स है, टॉम जोन्स की अगर आप स्टोरी लाइन को सीधे सीधे देखना चाहते हैं तो ये है आपका टॉम जोन्स, ऑलराइट, और ये है आपका बिल फिल, तो उसको बिल मान, बना, मान लेते हैं, बिल फिल, ओके। और तीसरी कौन है यहाँ पे? सोफिया, ऑलराइट। तो जो टॉम जोन, अ, टॉम जोन्स है वो बिल फिल का एक्चुअल में क्या है, कजिन है, लेकिन बिल फिल इस बात को जानता है बचपन से ही टॉम जोन्स की कि जो मदर है उसकी डेथ हो चुकी है। तो सभी ये मानते हैं कि जो टॉम जोन्स है वो एक बास्टर्ड है, उसके पेरेंट्स नहीं हैं। बाद में जो टॉम जोन्स है उसको सोफिया से प्यार हो जाता है, लेकिन जो बिल फिल है वो इस तरह का प्लॉट, अ, बनाता है कि जिससे सोफिया को लगता है कि टॉम जोन्स एक अच्छा इंसान नहीं है and he was with another girl, कि वो दूसरी लड़की के साथ में था। तो सोफिया इस बात से नाराज़ हो जाती है। बा-, और जो सोफिया के फादर हैं वो भी क्या है, टॉम जोन्स से शादी नहीं करवाना चाहते हैं, क्योंकि वो उनको लगता है कि टॉम जोन्स के पास में कुछ भी नहीं है। वो चाहते हैं कि बिलफिल से शादी हो जाए।
ये आप देख सकते हैं यहाँ पर पूरी स्टोरी हमने देख ली। तो यहाँ पे है टॉम जॉन्स हो गया, आपका बिलफिल हो गया, आपको इस तरह से कैरेक्टर के नाम आ, याद हो जाने चाहिए। नेक्स्ट जो होता है लास्ट में टॉम को इम्प्रिजनमेंट करवा देता है। आ, इसके पीछे भी कौन होता है? इसके पीछे भी बिलफिल होता है। लास्ट में यहाँ पर एक दो कैरेक्टर और हैं, उनके नाम आप याद रख लीजिए। जैसे कि आपका हो गया स्क्वायर वेस्टन हो गया, मॉली हो गया, उसकी जो गर्लफ्रेंड थी मॉली। तो सोफिया सोचती है कि जो टॉम की गर्लफ्रेंड मॉली है उस उसके उसका जो बच्चा है वो किसके साथ में है? टॉम के साथ में है। इसीलिए सोफिया उससे दूर चली जाती है। और बाद में जब उसे पता चलता है कि ये बात सच नहीं थी तो फाइनली जो टॉम है उसके साथ में, यहाँ पर एक और जो कैरेक्टर है वो पूछा जाता है कि वो किसको होटल में मिलता है। तो होटल में वो मिलता है मिसेस वाटर को, और मिसेस वाटर को ये माना जाता है कि आ, वो टॉम की मदर है, लेकिन वो टॉम की मदर नहीं होती है। लास्ट में जो है वो सोफिया के साथ में टॉम की शादी हो जाती है और फाइनली वो आ, साथ में रहते हैं। नेक्स्ट जो है अगर एमिलिया की स्टोरी देखें तो एमिलिया की स्टोरी जो है वो एक सेंटिमेंटल स्टोरी है जैसा हमने देखा, और ये जो था वो पेपर वॉर का नतीजा था कि इसको बहुत ज़्यादा सक्सेस नहीं मिली। समरी में देखते हैं कि जो अमेलिया है, अमीलिया जो है वो एक डोमेस्टिक नॉवल है, उसकी स्टोरी है, और यहाँ पर जो डोमेस्टिक स्टोरी है उसमें सिंपली अमेलिया की स्टोरी है और उसके हस्बैंड की स्टोरी है। उसके हस्बैंड का नाम है कैप्टन विलियम बूथ। अब जो क्लियर कैप्टन विलियम बूथ है वो क्या नहीं करता, अमीलिया को रिस्पेक्ट नहीं देता है। ऑलराइट, जो अमेलिया है उसको बचाती भी है और फाइनली जो उनके हार्डशिप्स हैं, उनकी लाइफ की हार्डशिप्स हैं, उनके बारे में ये स्टोरी है। ओके, उनकी लाइफ की जो प्रॉब्लम्स है उनके बारे में है। कैप्टन विलियम बूथ क्या होता है, बाद में एक डेट में फंस जाता है, कर्ज में फंस जाता है और उसे जेल में भी रहना पड़ता है। अमेलिया उसे अपनी मदर से जो पैसा मिलता है, इनहेरिटेंस मिलता है, उसकी वजह से अमेलिया उसको कैप्टन विलियम बूथ को बचा देती है और बाकी जो पैसा मिलता है उससे वो एक गांव की तरफ चले जाते हैं and then they live happily there, और वहाँ पर वो अच्छे से रहते हैं। फीमेल हस्बैंड की बात करें तो यहाँ पर जो स्टोरी है वो है आपकी हैमिल्टन की। ओके, और जो हैमिल्टन है वो कौन है? हैमिल्टन एक ट्रिकस्टर है जो कि लोगों को झूठ बोलती है, झूठ बोलकर फंसाती है और उनसे ज़्यादातर शादियां कर लेती हैं। वो एक कैरेक्टर से मिलती है यहाँ पे मिसेस रशफोर्ड। मिसेस रशफोर्ड जो है वो 68 ईयर की है और वो सोचती है कि जो ये 18 साल का ये लड़का है, ओके, उससे मैं शादी कर लेती हूँ। और फाइनली जो हैमिल्टन है वो मिसेस रशफोर्ड से शादी कर लेती है, लेकिन इस बात का बाद में पता चल जाता है और हैमिल्टन को वहाँ से भागना पड़ता है। ये वो कई बार करती है और फाइनली जो आपका जो इम्पोर्टेंट तो इसमें था वो है कि आप उसको जो पनिशमेंट मिलती है वो पनिशमेंट कौन सी मिलती है? पनिशमेंट मिलती है पब्लिक व्हिपिंग की, और कहाँ पर मिलती है? मार्केट टाउन्स ऑफ सोमरसेट में। तो इसी के साथ हम ख़त्म करते हैं Henry Fielding के सारे works. So hopefully you like the video. If you like the video please thumbs up and share this with others. See you in next video.